पत्मी को तीन तलाग दे कर भाग रहा था विदेश दिल्ली पुलिस ने आरोपी डॉक्टर को बैंगलूरू एरपोर्ट से किया गरफतार दिल्ली पुलिस ने एक डॉक्टर को बैंगलूरू हवाई अड़े से अपनी पत्नी को फोन पर तीन तलाग देने के आरोप में गरफतार किया है पुलिस ने बताया कि आरोपी अपनी पत्नी को तलाग देकर बीटेर भागनी की फिराग में था महिला की शुकायत के बाद पुलिस ने उसको गरफतार किया है समाचार एजेंसी की खबर के अनुसार डॉक्टर दौर अपनी पत्नी को फोन कर तीन तलाग देने का मामला पिछले साल तेरे अक्टूबर दोजार तेईस का है इस बारे में 36 वर्स्तिय महिला ने एक फरवरी को दोजार तेईस को कलियान पूरी में पुलिस को अपने पती की खिलाफ शिकायत दर्श कराई थी पुलिस ने बताया कि महिला और डॉक्टर की मुलाका साल दोजार थारे में हुई थी जिसके बाद दोजार ने साल 2020 में शादी रचा ली पुलिस ने कहा कि महिला ने अपनी शिकायत में कहा कि वह दोजार थारे में आरोपी से खिली थी उसने अपना परिचाई विदेशी मेडिकल इसना तक परिच्छा की तियारी कर रहे डॉक्टर की रूप में दिया था दोजार बीस में शादी की और उनके कोई संतान नहीं है अपनी शादी के कुछ महिले बाद आरोपी ने अपनी पतनी से कहा कि वह कुछ परिच्छाओं की तियारी करना चाहता है और इसलिए अपने पढ़ाई पर ध्यान के इंद्रित करने के लिए दिल्ली के एक अलग इस्तिमे रहना चाहता है शादी के एक साल के अंदर ही आरोपी कल्यान पूरी के पूरवी विरोध नगर में शिफ्ट हो गया जबकि महिला लाचपत नगर में रहती रही